हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा आठ का महान व्यक्तित्व पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ सात पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है हर्षवर्धन। तो आज हम लोग इस पाठ का सारांश देखेंगे। चलिए देखते हैं। रानी यशोमती के गर्भ से 590 ईस्वी में ज्येष्ठ महीने के कृष्ण पक्ष की द्विदशी को हर्ष का जन्म हुआ था। हर्ष का जन्म कब हुआ था? तो 590 ईसा पूर्व में ज्येष्ठ महीने के जो कृष्ण पक्ष होता है उसमें द्विदशी को हुआ था। इनके माता का नाम था यशोमती। आगे देखते हैं। उसके पिता प्रभाकर वर्धन थानेश्वर के योग्य एवं प्रतापी शासक थे। ठीक है, जे उनके पिता का क्या, हर्षवर्धन के पिता का क्या नाम था? तो प्रभाकर नाम था। ठीक है, प्रभाकर वर्धन ये थानेश्वर के योग्य एवं प्रतापी राजा थे, जिन्होंने भारत पर आक्रमण करने वाले हूणों का बड़ी कुशलता से दमन किया था, अर्थात उन्हें हराया था। देखिए क्या कहने का तात्पर्य है कि जो ये प्रभाकर वर्धन थे वो भारत पर जब आक्रमण हूणों ने किया था तो उन्हें बड़ी ही कुशलता से हरा दिया था। आगे देखते हैं। पिता की मृत्यु के बाद हर्षवर्धन के बड़े भाई राज्यवर्धन गद्दी पर बैठे। जब पिता की मृत्यु हो गई तो हर्षवर्धन के बड़े भाई जो थे राज्यवर्धन वो गद्दी पर बैठ गए। ठीक है, आगे देखते हैं। इसी बीच मालवा के राजा ने हर्ष की छोटी बहन राज्यश्री के पति गृहवर्मा की हत्या कर दी। ठीक है, इसी बीच क्या होता है कि मालवा के जो राजा थे वो हर्ष की छोटी बहन जो जिनका नाम था राज्यश्री, उनके पति, पति का क्या नाम था? तो गृहवर्मा। ठीक है, राज्यश्री के पति का नाम गृहवर्मा था। तो मालवा के जो राजा थे उसके हत्या कर देते हैं गृहवर्मा के। ठीक है, देखिए जो हर्षवर्धन है उनके पिता का क्या नाम था? प्रभाकर वर्धन। ठीक है, और उनके भाई का नाम था राज्यवर्धन और उनकी बहन का नाम था राज्यश्री। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे है, राज्यश्री को कैद करके कारागार में डाल दिया गया था और उनके पति को मारकर और राज्यश्री को कैद बना लिया था, कैदी बना लिए थे। ठीक है, इस अपमान का बदला लेने के लिए राज्यवर्धन ने मराठों पर चढ़ाई कर दी और युद्ध में वे वह विजयी हुआ, किंतु लौटते समय बंगला के राजा शशांक शशांक द्वारा मार डाला गया। देखिए दो, दोस्तों क्या होता है कि जो राज्यश्री को तो कैद कर लिया जाता है तो इसे अपमान समझकर जो राज्यवर्धन होते हैं वो मराठों पर चढ़ाई कर देते हैं और युद्ध करने लगते हैं और युद्ध में वो विजयी भी हो जाते हैं। लेकिन जब वहाँ से युद्ध करके लौटते हैं तो जो बंगला का राजा था शशांक, उसके द्वारा राज्यवर्धन की मृत्यु हो जाती है। आगे देखते हैं, हर्ष अभी 16 वर्ष का भी नहीं हुआ था जब उसके भाई की मार दिया गया तो हर्ष उस समय अभी 16 वर्ष का भी नहीं था। वह भाई राज्यवर्धन की मृत्यु पर अत्यधिक दुखी हुआ और राजपाट छोड़ने के को तैयार हो गया। देखिए दोस्तों, वो जब उसके भाई को मृत्यु हो गई तो उससे वो अत्यधिक दुखी हुआ और उसने सोचा कि अब मैं राजपाट नहीं करूँगा, उससे तैयार नहीं था वह। इस पर मंत्रियों ने उसे बहुत समझाया और राजा बनने की सविनय प्रार्थना की। तब शीलादित्य उपनाम ग्रहण करके हर्ष 606 में कन्नौज के सिंहासन पर बैठा। हर्षवर्धन कन्नौज के सिंहासन पर कब बैठा? तो 606 ईस्वी में। ठीक है, आगे देखते हैं। हर्ष के कर्मचारियों ने उसे दिग्विजय के लिए प्रेरित किया। हर्ष ने पहले शशांक को परास्त किया, उसके बाद राज्यश्री का पता लगाया जो जंगल में चीतों में जलने जा रही थी और उसे जीवन पर्यंत अपने पास रखा। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि फिर वो बैठ जाते हैं गद्दी पर, फिर उसके बाद कर्मचारियों ने उन्हें दिग्विजय के लिए प्रेरित करते हैं। फिर उसके बाद शशांक को वो पराजित करते हैं हर्षवर्धन। फिर उन्हें पता लगता है कि उनकी जो बहन राज्यश्री है वो जंगल में चिता पे जलने जा रही है, तो उन्होंने उसे बचाया और अपने पास ही रख लिया। आगे देखते हैं, अपनी योग्यता के बल पर वह 40 वर्ष से अधिक समय तक शांति के साथ राज्य करने में समर्थ रहा। और उसकी योग्यता और इतना बल अच्छा था कि वो 40 वर्ष तक से भी अधिक समय तक वो शांति से अपना राज्य चलाते रहे। ठीक है, आगे देखते हैं। हर्ष के समय में भारत को अपने इतिहास के एक अत्यंत महत्वपूर्ण युग को देखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। जब हर्ष का समय था तो उस समय इतिहास के एक अत्यंत महत्वपूर्ण युग को हम देखना एक सौभाग्य प्राप्त था। हर्ष धार्मिक विषयों में उदार और विद्या प्रेमी था। आरंभ में वह शैव किंतु दिग्विजयों के उपरांत उसने तथा उसकी बहन राज्यश्री ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। ठीक है, जब वो दिग्विजयी हो गया तो उसके बाद उसकी बहन राज्यश्री और हर्षवर्धन बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लेते हैं। आगे देखते हैं, हर्ष ने संस्कृत भाषा में रलावली, नगनंद और प्रियदर्शिका नामक नाटक लिखे। साथ ही उसने एक व्याकरण ग्रंथ की भी रचना की। ठीक है, आगे देखते हैं, हर्ष सरकारी जमीन की आय का एक चतुर्थांश विद्या विद्वानों को पुरस्कृत करने में और दूसरा चतुर्थांश विभिन्न संप्रदायों को दान देने में खर्च करता था। उसने अपने राज्य में सर्वत्र मांसाहारी का निषेध कर दिया, अर्थात उसने यह घोषणा की कि अब मांसाहारी कोई नहीं रहेगा। वेनसांग ने उस काल के नाना प्रभा प्रकार के वस्त्रों का विशेष उल्लेख किया है। जो वेनसांग है उन्होंने कई प्रकार के वस्त्रों का विशेष उल्लेख किया है। आगे देखते हैं, हर्ष बहुत उदार तथा दयालु प्रकृति का शासक था। जो हर्षवर्धन था वो बहुत ही दयालु और उदार प्रकृति का राजा था। वह एक साथ ही राजा और कवि, योद्धा और विद्वान, राजसी और साधु स्वभाव का था। जो हर्षवर्धन थे वो एक ही साथ में राजा और कवि थे, योद्धा और विद्वान थे, राजसी और साधु स्वभाव के थे। आगे देखते हैं, बौद्ध धर्म का अध्ययन पूरा कर वेनसांग चीन लौट गया। जब बौद्ध धर्म का अध्ययन कर लिया तो वेनसांग अपने चीन लौट गया और उसने लिखा है कि मैं अनेक राजाओं के संपर्क में आया किंतु हर्ष जैसा कोई नहीं। वो कहते हैं कि मैंने अनेक राजाओं के संपर्क में अर्थात अनेक राजाओं से मिला, परंतु जो हर्ष में बात है वो किसी और राजा में नहीं। मैंने अनेक देशों में भ्रमण किया है किंतु भारत जैसा कोई देश नहीं। कहते हैं कि मैंने बहुत सारे राज्य राज्य अर्थात देश में गए, लेकिन वहाँ पे भारत जैसा कोई देश नहीं था। भारत वास्तव में महान देश है और उसकी महत्ता का मूल है उसकी जनता तथा हर्ष जैसा उसके शासक। वो कहते हैं कि भारत जैसा महान कोई देश नहीं है, उसके जैसा कोई जनता नहीं है और हर्ष जैसा कोई राजा नहीं है, वो लिखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।